हेलो दोस्तो, सस्क्राइब कीजिए BK Computer Hindi चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल नोटिपिकेशन को यूटूब टिप्स और कंप्यूटर कोर्से से रिलेटट अपडेट्स और लेटस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तो, BK Computer Hindi में आपका स्वागत है पिछले वीडियो में हमने पड़ा था, इंसर्ट टैप के अंदर हम टेबल कैसे क्रियेट करते हैं और इसमें पढ़ेंगे हम कि टेबल को हम डिजैन कैसे दें अपने टैक्स्ट के हिसाब से, ओके तो सबसे पहले मैं यहां एक टेबल ले लेता हूँ, यह टेबल ऑप्शन पर नीचे जो डाउन एरो आड़ा है इस पर क्लिक करेंगे इसके उपर कम्प्लीटली मैंने एक वीडियो बना रखा है, चाहें तो आप उसे देख सकते हैं इसका लिंक आपको description में मिल जाएगा, तो यहां से मैंने इस टेबल को create किया, अब जैसी हम यहां टेबल लेते हैं, तो यहां आपके सामने दो टैप खुलकर आते हैं, एक design का एक layout का, तो आज हम पढ़ेंगे design के बारे में, तो यहां आपको बहुत सारी designs देखने को मिलें जिस design के ऊपर आपको अपना cursor ले जाएंगे, वही design आपके table पर apply होती ही नजर आएगी, इस तरहीं के से, जैसी आप यहां आएंगे नीची down arrow आ रहा है, इस पर click करेंगे तो आपको और भी बहुत सारी designs देखने को मिलेंगे, जिन में से आप कोई भी design select कर सकते हैं, आपको आपका text क्या है, नीच क्या है, आप एक mark sheet के लिए design कर रहें table या किसी other work के लिए तो उसी साब से आप यहां से design select कर सकते हैं, तो फिलाल समझने के लिए हम यहां से design ले लेते हैं, मालो मैं इस design को ले लेता हूँ, ओके, अब यह तो हो गया table styles, और secondize में table styles options, ओके, यहां आ रहा है header row, header row पर यहां check mark लगा हुआ है, इसलिए हमारी header row है यहां highlight हो रही है, हम चाहते हैं यह वाली row बाकी जो row है इनकी तरह हो तो इसके लिए हम यहां से check mark हटा देंगे, इसी तरह है first column, अब यहां first column highlight हो रहा है आपका यह columns है, ओके, यह क्या होते है columns और यह जो उतनी rows, जो lines यह rows तो यहां first column से भी हमें इससे हटाना है तो यहांसे हम अंचेक करेंगे, यह पूरी table AJ से हो जाएगी और हम चाहते हैं यह first column highlight रहे तो इससे check mark करें, इसी तरह जो heading बाली row है वो थोड़ी अलग दिखाई थी तो उसके लिए आप यहां check mark कर सकते हैं, total rows, total rows का मतलब होता है कि आपकी जो header row है, बिलकुल उसी design में आपकी नीचे की bottom row है वो दिखाई थी, तो उसके लिए आप यहां total row पर check mark कर सकते हैं इस तरीके से, ओके, और यहां आ रहा है last column, यहां उपर हमने पड़ा first column, first column हमारा highlight है आप चाहते हैं कि first column की तरह ही आपका last column दिखाई दे, यही design आपकी last column में होनी चाहिए तो यहां आप last column को check mark कर सकते हैं, और यह आ रहा है bandit rose, यहां already tick mark लगा हुआ है, bandit rose का क्या मतलब होता है, कि एक row जो है आपकी वो थोड़ी deeply color में होगी और एक थोड़ा हलका color, इस तरीके से इसे गोलते हैं bandit row, तो यहां से मैं इसे uncheck करूंगा, तो हमारी जो rows हैं इन सभी का color एक जैसा हो जाएगा, यह देखिए, बिल्कुल एक ही color हो गया, अब इसी तरह आप यह bandit column के लिए, यह row के लिए हो गया, यह column के लिए, जैसे हम column को check mark करेंगे तो यहां आपका एक column थोड़ा खलकी color में आएगा, यह थोड़ा deep color में, इस तरह आप इन options का use कर सकते हैं, ओके, और अगला जो option आता है, वो आता है setting, पहले हम normal table ले लिते हैं, setting क्या होता है, setting की इस option से हम अपने table को color दे सकते हैं, जैसे मुझे first वाली जो row है, इसको एक अलग color देना है, मैं इसको red color में चाहता हूं, तो इसे हम select करेंगे, और यहां नहींच arrow के icon पर click करेंगे, और यहां से color चूस कर लेंगे, जो color आप देना चाहते हैं, मालो मैं इस वाले column को अलग color देना चाहता हूं, तो आप इस column के ऊपर जाईए, यहां click कीजिए, select हो जाएगा, और यहां से आप इसे, अपने एसाब से कोई भी color दे सकते हैं, इस तरीए जाए, तो control z करते हैं, वापस चलते हैं, और जो next option है दोस्तों, वो है border, setting के बाद, border style, border क्या होता है, जो हमारी table जो बनी हुई है, यह एक lines की मदद से बनी हुई है, इन lines को बोलते हैं border, अब इन्हें हमें कैसे design करना है, मालो आपको जो first वाली row है, यह वाली row, इससे आपको अलग से design देनी है, table के अंदर, तो इससे आप select की कीजिए, और यहां आ रहा है border style, यहां नीचे इस पर click कीजिए, और यहां बहुत सारे styles आपको मिल जाएंगे यहां, जैसे मैं इस वाली style को देना चाहता हूँ, तो यहां मैं click करूँगा, और यहां आ रहा है border, नीचे arrow पर click कीजिए, इसके bottom में देना चाहते हूँ, यह अपर देना चाहते हूँ, left में, right में, उसी साब से आप यहां select कर सकते हूँ, मैंने किया all borders, इस row के जो जितने भी borders हैं, उस सभी को मैं यह design देना चाहता हूँ, तो इस तरह आप दे सकते हूँ, मालो आपको complete table को देना है, तो आप यहां से complete table को select करेंगे, table को मैंने select किया मिलकुल again यहां से आप border के उपर जाएंगे, अब इस table के bottom में देना चाहते है, आप देखी bottom में आ गया, top पर left में देना चाहते है, right में, कि और बॉर्डर करना चाहते हैं तो यहां से आप इसे ओल बॉर्डर कर सकते हैं इस तरह है इस तरह आप इसे डिजाइन दे सकते हैं डिजाइन का कलर चेंग करना चाहते हैं आप यह रेड है तो यहां आप कोई दूसरा कलर लेना चाहते हैं तो यहां आ रहा है पीन कलर इस जैसे मैंने यहां से यालू color ले लिया यलू ठोला कम दिखाई दे रहा है दोस्तों तो मैं असे ले लेता हूं किस वाली color है अब यहां से आगें बॉर्डर के उपर जाए है और यहां मैंने कर दिया call बॉर्डर यह देखिए इस तरह आप अपने जरुवत के इसाफ़ से टील को डीजाइन कर सकते हैं और जो अगला उप्षन है वो आरह बौडर पेंटर इसका यूज कैसे करते हैं जैसे मालो आपको इस पेसली इस वाली लाइन को बौडर देना है या इस वाली लाइन को देना है, सिंगल लाइन को बॉर्डर देना है आपको, तो इसके लिए आपको, या लाइन को सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सीधे आप बॉर्डर पेंटर के उपर क्लिक कीजिए, ओके, यहां आपकी जो करसर का जो आइकन है, वो चेंज हो चुका है, हमें इस वाली लाइन को बॉर्डर देना चाहता हूँ, तो इससे इस तरह स्लेक्ट कीजिए, यह देगी, इस तरह, कंट्रोल चेर, बाप चलते हैं, यहां से इस्टाइल चेंज करना चाहते हैं, जैसे मैं इस्टाइल चेंज किया, और आप चाहते हैं, इस व इस तरह है, इस तरह है, अब पर्टिकूलर किसी भी लाइन को इसकी मदद से बॉर्डर दे सकते हैं, ओके, इस तरह है, बॉर्डर पेंटर की मदद से, और जो सबसे इंपोटेंट, इसमें एक उप्शन आता है, जैसे माल लूग, यहां पर बहुत सारे स्टैल्स दे रखें, ओके, अब इन स्टैल्स के अंदर आपको कोई स्टैल्स पसंद नहीं आ रहा है, ओके, तो हम अपनी तरफ से कोई भी स्टैल्स के से, क्रियेट करेंगे, हम अपनी तरब से कोई भी style के से create करेंगे, अब इन में से कोई style आपको पसंद नहीं जा रहा है, तो नीचे option देख सकते हैं, आप यहां रहा है modify table, clear and new table style, तो आपको new table style के उपर click करना है, यहां आपके सामने एक window खुलकर आएगी, एक pop-up type, तो यहां अपनी style को अप क्या नाम देना चाहते हैं, यहां नाम दे सकते हैं, यहां जैसे, मैं इस style को नाम यह देता हूँ, बी के computer हिंदी, ओके, अब यहां, यहां से आप इसे क्या color देना चाहते हैं, border को, कौन सा border यूज़ करना चाहते हैं, जैसे, मैं यह three line वाला यूज़ करना चाहता हूँ, इसका size आप यहां से कम ज्यादा कर सकते हैं, ओके, और, border का जो color है, आप यहां से उसे change कर सकते हैं, जैसे black करना चाहते हैं, तो black हो जाएगा, और मैं इसे ready रहने देता हूँ, और, यहां आता है, कि आप, जो table जो design आप create कर रहे हैं, वो सभी को border देना चाहते हैं, या top पर देना चाहते हैं, या bottom में, तो मैं यहां कर देता हूँ, और, इसका जो background color है, यहां से आप change कर सकते हैं, जैसे मैं yellow कर लेता हूँ, ओके, और, यहां जो text आ रहा है, table के अंदर, इसे आप यहां से align कर सकते हैं, इसको middle में ले लेता हूँ, इस तरीके से, ओके, और, यहां जो font आ रहा है, यहां मैं इसे bold कर देता हूँ, italic भी कर देता हूँ, और underline, तो मैं चाहता हूँ, कि इस design को मैं अपने पास रखूँ, जैसे कोई design इन में नहीं है, आप बार बार use करना चाहते हैं, तो उसी साब से आप अपने लिए design create कर स कर सकते हैं, तो यह design हमारी यहां पर हो चुकी और simply आपको यहां से okay करना है, तो यह देखिए, जो हमारी design है, यहां पर, designs के अंदर आ चुकी है, मैंने इसे नाम जिया था, बी के computer handy, जैसे ही मैं इसके उपर करसल ले जाऊंगा, यह नीचे नाम आरा, बी के computer handy, अब future में आप इसे कभी भी use कर सकते हैं, आपको बार बार design करने की जुरूत नहीं पड़ेगी, आप अपने एसाब से भी table के लिए design create कर सकते हैं, और इसको हमें delete करना है, तो इसके लिए आप यहां right click कीजिए, इसके उपर, तो यहां right delete table style, और यदि आप इसे modify करना चाहते हैं, इ तो मैं फिलाल इसे delete table style कर देता हूं, delete कर देता हूं, तो यह था हमारा table tag के अंदर design, तो next video में हम पढ़ेंगे दोस्तों layout के बारे में, उम्मीद करता हूं video आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो एक like जरूर करें, चैनल को subscribe करें, क्योंकि computer course related जो updates हैं, वो स सभी मेरी चैनल के आपको देखने को मिलेंगे, तो वीडियो बहुत करने के लिए बहुत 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 लन्यवाद,